जय जगन्नाथ, मैं शिवानी चक्रवर्ती अपने चैनल BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करती हूँ।
मैं हरिशंकर चक्रवर्ती।
आज के हमारे वीडियो में हम आपको बताएंगे जगन्नाथ मंदिर में जन्माष्टमी की नीति कैसे की जाती है। वैसे तो हमने लास्ट ईयर भी इसके ऊपर वीडियो अपलोड किया था, लेकिन वो काफ़ी बड़ा था। इस बार हमने छोटा सा वीडियो बनाया है जो हमारे नए सब्सक्राइबर हैं उनके लिए। पूरे विश्व में जन्माष्टमी का पर्व कल मनाया जाएगा और कुछ जगह पर परसों मनाई जाएगी, लेकिन जगन्नाथ मंदिर में ये दो दिन का पर्व होता है हर साल। पहला दिन होता है सप्तमी के दिन, जो भाद्र मास की शुक्ल पक्ष की सप्तमी होती है, क्योंकि ये जो प्रक्रिया यहाँ पर जगन्नाथ मंदिर में होती है वो किसी और मंदिर में नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर स्वयं जगन्नाथ जी माँ देवकी बनकर प्रभु श्री कृष्ण जी को जन्म देते हैं और रामनवमी के अवसर पर माँ कौशल्या बनकर प्रभु श्री राम जी को जन्म देते हैं। क्योंकि प्रभु जगन्नाथ जी जो है वो अवतारी हैं, वो स्वयं अवतारी हैं, वो अवतार को उत्पन्न करते हैं। इसीलिए जब भी मंदिर में जन्माष्टमी का पर्व होता है या फिर श्री रामनवमी का पर्व होता है तो वो स्वयं अवतारी बनकर अवतारों को जन्म देते हैं, जैसे कि भगवान राम और भगवान श्री कृष्ण। और आज है भाद्र मास की शुक्ल पक्ष की सप्तमी और आज प्रभु जगन्नाथ जी माँ देवकी बने हुए हैं। संध्या धूप समाप्त होने के बाद प्रभु जगन्नाथ जी जो हैं वो देवकी माँ का स्वरूप लेंगे और वहाँ पर उन्हें एक स्पेशल भोग लगेगा जिसको कहा जाता है jeuda bhoga. और ये भोग जगन्नाथ जी को इसलिए दिया जाता है ताकि जगन्नाथ जी, क्योंकि वो माँ बने हुए हैं, माँ देवकी बने हुए हैं, क्योंकि वो मानवीय लीला कर रहे हैं, जैसे हर महिला को जब वो बच्चे को जन्म देती है उन्हें लेबर पेन होता है, तो ऐसा अनुमान किया जाता है कि जगन्नाथ जी को भी लेबर पेन होता है, तो वो उसको कम करने के लिए ये jeuda bhoga दिया जाता है। जेउड़ो एक स्पेशल फ्रूट होता है जिसको कच्चा भी खाया जाता है और पका हुआ भी खाया जाता है। पका हुआ मतलब राइप, जब वो पक जाता है तब भी खाया जाता है। और गर्भधारण के समय इसको एक औषधि के रूप में दिया जाता है ताकि जो लेबर पेन होता है वो कम हो सके, जो सामान्य महिलाएं होती हैं। तो क्योंकि यहाँ पर जगन्नाथ जी माँ देवकी बनी हुई हैं तो उनको ये भोग दिया जाता है। ये भोग मैंने लास्ट ईयर अपलोड किया था। और इसके साथ भी जातो भोगों की पूरी थाली होती है जिसमें भगवान जी का पीठा, झीली ये सब होता है और इसके साथ ही jeuda bhoga दिया जाता है और ये संध्या धूप के बाद होता है। jeuda bhoga भगवान जी को अर्पण करने के बाद प्रभु की आरती होती है। जगन्नाथ जी, प्रभु बलभद्र जी और देवी सुभद्रा की आरती होती है और उसके साथ साथ जगन्नाथ जी की एक एक्स्ट्रा आरती होती है, सिर्फ आज के दिन नहीं। जब भी जगन्नाथ मंदिर में कोई विशेष पर्व होता है तो एक विशेष आरती होती है। आज जो आरती होगी उसको गर्भोदय बंदापना आरती कहा जाता है। और जब प्रभु जी का जन्म नक्षत्र होता है तीनों भगवानों का उस दिन भी उनके पास एक एक एक्स्ट्रा आरती होती है। तो आज भी ये आरती होगी जिसको कि गर्भोदय बंदापना आरती कहा जाता है, जिसमें कपूर आरती, बाती आरती और अक्षत से बंदापना किया जाता है। तो ये दो प्रक्रियाएं आज होती हैं, गर्भोदय बंदापना आरती और जेउड़ भोग। ये समाप्त होने के बाद जो कल की नीति होगी वो कृष्ण जन्माष्टमी की नीति होगी और वो भी संध्या धूप के बाद होगी। संध्या धूप के बाद जय विजय द्वार जो होता है जगन्नाथ मंदिर का, उसको बंद कर दिया जाता है और जगन्नाथ मंदिर के भीतर काठों के पास श्री कृष्ण जन्म नीति समापन की जाती है। वहाँ पर सबसे पहले उसको धो पखाड़ किया जाता है, अर्थात उसको साफ सफाई उसकी होती है उस जगह की। और उसके बाद वहाँ पर पंचवर्ण अबीर से एक मंडल काटा जाता है जिसको कि कहा जाता है कृष्ण भद्र मंडल। और वहीं पर भगवान कृष्ण जी की सारी जन्म नीति वहाँ पर समापन की जाती है। और उस मंडल के अंदर जो कमल का पुष्प होता है वहीं पर एक सोने के भगवान कृष्ण को रखा जाता है। और उस कमल के पेटल्स के ऊपर माँ लक्ष्मी, माँ लक्ष्मी की सुवर्ण प्रतिमा होती है। उसके बाद वसुदेव जी, माँ यशोदा, माँ योग माया, उग्रसेन जी, माँ रोहिणी, नंद राजा, राजा बलि, इन सब की प्रतिकृति जो होती है एक चांदी के जो चित्रपट होता है उसी में होता है। मंडल अंकन करने के बाद प्रभु श्री वरुण देव की पूजा की जाती है। और जगन्नाथ जी के जो महाजन सेवायत होते हैं उनमें से एक माँ देवकी का स्वरूप धारण करते हैं अष्टमी के दिन। उनके पाँव में बेड़ियाँ होते हैं और उसी तरीके से और एक महाजन सेवायत होते हैं जो वसुदेव का रोल प्ले करते हैं। और कोई एक सेवायत होते हैं जो उग्रसेन जी का रूप धारण करते हैं। जगन्नाथ मंदिर और देवी सरस्वती के मंदिर के बीच में जो जगह है उसको यमुना नदी की तरह परिकल्पना की जाती है। पूरी कृष्ण लीला जगन्नाथ मंदिर में उस दिन किया जाता है। और भी बहुत कुछ होता है जो मैं यहाँ पर विस्तृत रूप से नहीं बता सकती, जो कि मैंने लास्ट ईयर वीडियो में बताया था। यहाँ पर मैं संक्षिप्त में थोड़ा सा बता रही हूँ। और उसके बाद जब भगवान कृष्ण के जन्म का समय आता है तो उसी मंडल के ऊपर उनकी जन्म क्रिया जो होती है उसको समापन किया जाता है। और उसी के पास भगवान जी का नाभि कटा मंडप है, वहाँ पर प्रभु जगन्नाथ जी जो भगवान कृष्ण के रूप में आए हैं उनका नाभि काटा जाता है। हम आपके घर में जिस तरीके से बच्चा पैदा होता है उसके बाद जो भी क्रियाएं होती हैं जगन्नाथ मंदिर में एग्जैक्टली वही क्रियाएं होती हैं। क्योंकि जगन्नाथ जी मानवीय लीला करते हैं तो उनकी मानव की तरह ही सारी क्रियाकलाप होते हैं। तो जिस तरीके से घर में बच्चा पैदा होने पर जो भी क्रियाएं होती है तो यहाँ पर भी वही समापन होता है। तो नाभि कटा मंडप में भगवान जी की नाभि जो काटी जाती है उसके बाद जो भी बाकी रिचुअल्स होने होते हैं घर में जो होते हैं वहीं पर होता है। और कुछ गुप्त क्रियाएं होती है जो डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता। और इसी प्रक्रिया के बीच भगवान जी को पंक्ति भोग लगाया जाता है। पंक्ति में बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं, रबड़ी होता है, छेना होता है, दही होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। और उसके बाद भगवान जी को सुपारी दिया जाता है और उसके बाद आरती होता है। दो बार आरती होता है, दो बार भोग दिया जाता है, एक बार पंक्ति, एक बार शीतल भोग दिया जाता है। और उसके बाद जो पूजा पंडा सेवायत होते हैं वो देवी देवकी से क्षमा मांगते हैं, क्योंकि जो कृष्ण जन्म की प्रक्रिया होती है अगर उसमें कोई भूल चूक हो गई हो तो उसको क्षमा करने के लिए वो उनसे क्षमा याचना करते हैं। और इसमें एक चूर्ण दिया जाता है जिसमें ज़ीरा होता है, जायफल होता है, तेज पत्ता होता है, लौंग होता है और शुद्ध गाय की घी में थोड़ा सा गुड़ डालकर एक चूर्ण बनाया जाता है और वो चूर्ण अर्पण किया जाता है क्षमा प्रार्थना के रूप में। वो चूर्ण देकर क्षमा याचना की जाती है कि अगर कोई भूल हो गई हो तो उन्हें क्षमा कर दिया जाए। और ये सब प्रक्रिया समापन होने के बाद जगन्नाथ मंदिर में जो अष्टमी की नीति होती है वो समापन की जाती है। उसके बाद जो नंदोत्सव है उसकी प्रक्रिया शुरू होती है। तो ये था छोटा सा वीडियो जगन्नाथ मंदिर में जन्माष्टमी की नीति के ऊपर। I hope आपको अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना ही, रहते हैं। जय जगन्नाथ, जय माँ काली, हरे कृष्ण।